Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 21 दिसंबर 2020। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल और आइडिया पेज से जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको जो हम डिस्कस करेंगे। तो एडिटोरियल पेज पे ये आर्टिकल पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, ये भी काम का नहीं है। ये दोनों आर्टिकल्स ना डिस्कस करके ये दोनों आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे, जिसमें फर्स्ट आर्टिकल जिस जो कि अभी फ़िलहाल वेस्टर्न कंपनी में जो आउटब्रेक देखा गया है, जो एक तरीके से वायलेंस देखा गया है वहाँ के लेबर्स के द्वारा, तो उसमें ये एप्पल को अपने प्रोडक्ट्स एक तरीके से सप्लाई करती है, ठीक है। एप्पल के फ़ोन जो मैन्युफैक्चर होते हैं उनमें जो इंटरनल प्रोडक्ट्स जो लगते हैं, इक्विपमेंट्स लगते हैं, उनको सप्लाई करने वाली कंपनी है। तो वहाँ पर क्या प्रॉब्लम हुई जिसकी वजह से वहाँ पर एक वायलेंट आउटब्रेक देखा गया है। तो हमारे यहाँ पर आप देखोगे मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की पूरी एक पहल चल चुकी है इंडिया को, तो उससे रिलेटेड ये आर्टिकल है, देखेंगे, ठीक है। इस आर्टिकल में कि किस तरीके से हमें पार्लियामेंट्री फंक्शनिंग को और इम्प्रूव करना चाहिए, और यहाँ पर राइटर कुछ इंपॉर्टेंट सजेशंस भी दे रहे हैं, वो देखेंगे, ठीक है। तो दो आर्टिकल तो हो गए एडिटोरियल पेज से। फिर आइडिया पेज पे अगर चलें तो फूड सिक्योरिटी बार्गेन WTO में जो पूरा इशू चलता रहता है फार्मर्स को सब्सिडी देना और जो फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए पब्लिक जो अपन स्टॉक होल्डिंग की बात करते हैं, जैसे FCI करता है हमारे यहाँ पे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, तो उससे रिलेटेड ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल है, देखेंगे पूरा डिटेल में। ये वाला आर्टिकल है, इसको आप एक तरीके से इस तरीके मतलब IAS हैं दुर्गा शक्ति नागपाल, उनके द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है। इसमें ये टाइटल समझ लो, the road to getting things done. इसमें ये पूरा ऐसे के पर्सपेक्टिव से लिखा हुआ है, ऐसे राइटिंग किस तरीके से की जा सकती है, बढ़िया तरीके से हमें समझ में आएगा कि एक ऐसे को कैसे लिखा जा सकता है, ठीक है। पर्सपेक्टिव जो है, जो भी हम देखेंगे कि किस तरीके से जो पॉलिसीज़ है डेमोक्रेसी को सक्सेसफुल बनाने के लिए पॉलिसी फॉर्मुलेशन ही नहीं, पॉलिसी का एग्जीक्यूशन भी टाइम पे एकदम प्रॉपर वे में होना चाहिए, तब जाके डेमोक्रेसी सक्सेसफुल होती है। तो इस चीज़ को यहाँ पर बताया जा रहा है और क्या-क्या चीज़ें करने की ज़रूरत है, सजेशन भी बहुत अच्छे दिए हैं। आर्टिकल देखेंगे, इसको पूरा डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। ये वाला आर्टिकल है, अगेन फार्म जो रेवोल्यूशन हो रहा है, अभी देख सकते हैं हम कि किस तरीके से प्रोटेस्ट देखा जा रहा है फार्मर्स के द्वारा। बट इसमें एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is कि पंजाब जो है वहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ज़्यादा नहीं है, इंडस्ट्री ज़्यादा नहीं है, इस वजह से जो किसान हैं उनको एग्रीकल्चर से इंडस्ट्रीज की तरफ स्विच नहीं कराया जा कराया मतलब नहीं करा पाए प्रॉपरली। तो इस चीज़ को यहीं पे हाईलाइट कर रहे हैं। और दूसरा एक चीज़ बता रहे हैं कि एक बड़े कंट्री होने की वजह से पंजाब को कितना परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है अभी जो पूरा इश्यू चल रहा है उसको, कि मान लो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ है वो इंक्रीज़ होनी चाहिए। तो उस चीज़ को अगर आप देखो तो वहाँ पर ट्रैक्टर्स की ज़रूरत, ट्रैक्टर्स की ज़रूरत भी पड़ती है, थ्रेशर की मशीन की भी ज़रूरत तो पड़ती है ही ना, बट वो मशीन, ट्रैक्टर्स और ये इनकी ज़रूरतें पंजाब के किसान कहाँ से पूरी कर लेते हैं, जहाँ पर इनकी मैन्युफैक्चरिंग होती है, और वहाँ से फिर वो इंपोर्ट कर लेते हैं। तो पंजाब को खुद को ज़रूरत हो ही नहीं पाई कि फील कि हाँ हमें भी खुद का अपना खुद का कोई यहाँ पर प्लांट स्टैब्लिश करवा करवा लेना चाहिए, ठीक है। तो इसका फ़ायदा क्या होता है, जो दूसरे जो स्टेट्स हैं, साउथ इंडियन स्टेट्स जैसे तमिलनाडु, महाराष्ट्र, यहाँ से फिर वो मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट वो आ जाते हैं, फिर इसकी वजह से पंजाब में अभी इंडस्ट्रीज़ की कमी है। तो इस आर्टिकल को आप एक बार रीडिंग मार सकते हो, जो मेन पॉइंट था वो यही था, इसी के इर्द गिर्द सारा घुमा रहे हैं, ठीक है। तो चार आर्टिकल्स हैं, देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है वेजेज ऑफ डिसकंटेंट। आप देखोगे गवर्नमेंट अभी लगातार, हमारी गवर्नमेंट जो है कोशिश कर रही है कि कैसे भी करके फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया जाए, और एक अटैम्प्ट अटैम्प्ट भी चल रहा है कि कैसे भी करके ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पे इंडिया को इमर्ज कराया जाए। बट अभी जो रिसेंट लेबर क्राइसिस देखे गए हैं वेस्टर्न कॉप में, जो कि प्लांट बेंगलुरु के पास में है, वो अपने आप में डिसकंसर्टिंग है, अपने आप में डिस्टर्बिंग है, चिंताजनक है, क्योंकि वायलेंस जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में वहाँ पर इरप्ट हुआ या आउटब्रेक हुआ, क्योंकि उन वर्कर्स को पेमेंट टाइम पे नहीं मिला, ठीक है ना, तो रेगुलर बेसिस पे और ओवर टाइम जो था वो भी नहीं दिया गया। तो अब देखो इस टाइम पे अगर कोविड नाइन्टीन की वैसे ही प्रॉब्लम कितनी ज़्यादा हो गई और उनको अगर टाइम पे पेमेंट नहीं मिलेंगे, और रही सही में गवर्नमेंट ने लेबर लॉज को और थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश की है, जिससे कि हमारे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट ज़्यादा से ज़्यादा है, हमारे यहाँ पर इंडस्ट्रीज़ को और ज़्यादा ग्रोथ रजिस्टर करवाई जा सके। तो उन चीज़ों को देखते हुए और इंडस्ट्रीज़ का इस तरीके से बिहेव करना, ये अपने आप में बड़ी दुखद बात है और अनसर्टेनिटी लाने वाली बात हो जाती है कि आगे आने वाले टाइम पे क्या इससे भी बुरी परिस्थितियाँ देखने को मिलेगी। विस्टर्न और एप्पल दोनों ने इस चीज़ को एक्नॉलेज भी किया है कि वाकई में पेमेंट टाइम पे नहीं दिए गए, इस वजह से ये जो प्रोटेस्ट है ये हुआ भी है। और जो वाइस प्रेसिडेंट है जो ओवर, मतलब ओवरसाइट कर रहे हैं इस पूरे इंडिया के बिजनेस को विस्टर्न के, तो उनको विस्टर्न के तो उनको फायर भी कर दिया गया, एक बार हटा भी दिया गया है, ठीक है। तो एप्पल ने बोला है कि कंपनी जो है इसको हम प्रोबेशन पे रख रहे हैं कुछ दिनों के लिए, और फिर उसके बाद में कहा कि नए ऑर्डर जब तक नहीं आते तब तक इसी तरीके से काम किए जाएंगे, जो करेक्टिव एक्शंस लेने की ज़रूरत, जो कमियां हैं कंपनी की फंक्शनिंग में वो सही ना हो जाए तो। बट प्रॉब्लम ये आ जाती है कि ये अपने आप में इन्वेस्टर्स को एक गलत सिग्नल भी भेजता है, ठीक है, कि यहाँ पर तो जो नॉन वेजेस का प्रॉपर टाइम पे अगर पेमेंट नहीं कर पाई कंपनीज तो वायलेंट प्रोटेस्ट भी देखने को मिल सकते हैं, तो वो भी एक गलत बात हो जाती है। और इसके अलावा आप देखोगे जो अभी लेबर लॉज हैं उनको थोड़ा सा डाइल्यूट किया गया है, थोड़ा सा और हम देख सकते हैं थोड़ा सिंप्लीफाई किया गया है, तो उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं लेबर्स को भी कहीं ना कहीं डर लगता है कि भाई हमारे लिए क्या प्रोटेक्शन है, क्या यहाँ पर कुछ प्रोविज़न है जो हमारी बात सुन पाएंगे, हमारे ग्रीवांसेस को एड्रेस कर पाएंगे। तो आईफोन देखो असेंबलिंग हमारे इंडिया में होना हमारे लिए एक सक्सेस का एक सक्सेस की एक बात है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग है उसको हम बूस्ट करें और मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग के लिए इंडिया अपने आप में हब बन भी चुका है। आप देखोगे फॉक्सकॉन, विस्ट्रॉन या फिर पेगाट्रॉन कॉप, ये वो कंपनीज़ हैं जो कंपोनेंट्स बनाती हैं और फिर एप्पल के फ़ोन में जो आईफोन्स जो आते हैं उनको बनाने में ये हेल्प प्रोवाइड करते हैं। इनका जो इक्विपमेंट होता है वो एप्पल के फ़ोन्स में इंस्टॉल किया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप देखोगे ये अपने आप में आ-, मतलब मोबाइल फ़ोन असेंबली का एक इनिशिएटिव जो इंडिया ने शुरू किया उसमें अपने आप में एक ये सक्सेस की स्टोरी शो कर रहा है। दूसरा, गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से अभी प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स भी मतलब स्कीम को भी प्रमोट करने की कोशिश कर रही है गवर्नमेंट, जिसमें 10 की सेक्टर्स पे ध्यान दिया जाएगा, जिसमें ऑटोमोबाइल से लेकर के फार्मास्यूटिकल्स को कवर किया जाएगा। कहने का मतलब कैसे भी करके इंडिया मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाह रहा है और गवर्नमेंट इसके लिए डेस्परेटली काम भी कर रही है। इसके अलावा आप देखोगे जो आर्काइक लॉज थे, पुराने लॉज थे, स्ट्रिंजेंट जिनके प्रोविजंस थे, उनको भी गवर्नमेंट ने बहुत हद तक एक तरीके से सिंप्लीफाई किया है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ पर अट्रैक्ट हो सके। और दूसरा इसमें आप देखोगे रिस्पॉन्सिबल हैंड्स जो है, ठीक है, जो भी मतलब एम्प्लॉयर्स हैं उनको भी कहीं ना कहीं आप देखोगे तो प्रॉपर वे में उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी फिक्स की गई है। और लेबर इंटेंसिव मैन्युफैक्चरिंग को हमारे यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ करना, क्योंकि हमारे यहाँ पर लेबर की कमी नहीं है। हो रहा क्या था कि चाइना में पहले लेबर सस्ता था और इस वजह से चाइना ने अपनी इकोनॉमी को ओपन कर दिया और उस, उसका फ़ायदा उनको मैन्युफैक्चरिंग हब बनने में मिला भी। हमारे यहाँ पर लेबर अवेलेबल है, बट पॉलिसीज़ या फिर जो लॉज थे वो थोड़े से स्ट्रिंजेंट थे, इसलिए हमारे यहाँ पर अट्रैक्शन ज़्यादा नहीं हो पाया इन, इन्वेस्टमेंट का कह सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। इसी तरीके से जो 4 लेबर कोड आए हैं, 44 बिल्स को कन्वर्ट कर, 44 एक्ट्स को एक तरीके से सबज्यूम कर दिया गया 4 लेबर कोड्स में, जिनमें एक है इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड, जिसमें आप देखोगे जो वर्कर्स हैं उनको फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट के लिए अलाउ कर दिया गया। कहने का मतलब कि अब ऐसा नहीं है कि एक बार आ गए तो जब तक काम की ज़रूरत है ना उतने ही दिनों तक जॉब देने की ज़रूरत है। ठीक है, ये अपने आप में गिग इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट हम समझ सकते हैं कि जितने दिन काम करोगे उतने दिन सैलरी आपको मिलेगी। ठीक है, जिसमें सीजनल या फिर शॉर्ट टर्म जॉब्स अवेलेबल कराई जाएंगी, बजाय कि एक परमानेंट एक कॉन्ट्रैक्टर है वो जॉब दिलाएगा फिर वो लगातार काम पे लगे रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अब जितने दिन काम रहेगा उतने दिनों तक का आपको जॉब मिल जाएगी, उतने दिन के हिसाब से पेमेंट आपको मिल जाएगा। तो आप देखोगे अभी विस्टर्न जो जो कंपनी है जहाँ पर ये वायलेंट आउटब्रेक हुआ है, तो वहाँ पर भी 6 कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू जॉब मिली थी। तो यहाँ पर एक चीज़ कि गवर्नमेंट ने तो अपनी तरफ से ईज़ कर दिया, बट ये कंपनी की तरफ से अगर 6 कॉन्ट्रैक्टर्स की तरफ से अलग-अलग सेक्टर्स के अलग-अलग फील्ड के वर्कर्स को अगर आप हायर करते हो तो उनमें यूनिटी तो आने वाली है नहीं। ठीक है, तो ये तो फ़ायदा एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो हो गया, बट इन लेबर्स के जो ज़रूरतें हैं जिसके लिए वो काम कर रहे हैं, रोजी रोटी के लिए जो काम कर रहे हैं, वो अगर इनको टाइम पे नहीं मिलेंगे तो फिर कैसे ये प्रॉपर वे में हम जो अट्रैक्शन लेकर के आ रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट लेकर के आ रहे हैं, वो यहाँ पे सर्वाइव कर पाएगा और हमारे लोगों के लिए वेलफेयर का काम कर पाएगा। ठीक है, इसके अलावा हमें जो लेबर लॉज में जो चेंजेस लाए गए हैं उनको भी अब कहीं ना कहीं सस्पिशियन वे में देखा जा रहा है, शक के दायरे से और ज़्यादा देखा जाने का चांस बन गया है कि कैसे मैनेजमेंट प्रॉपर वे में काम करेगा। ठीक है, ये जो करंट क्राइसिस है ये कहीं ना कहीं इस डर को और बढ़ा सकता है और एक आप देख सकते हो अनरेस्ट आ सकता है, और ये अगर अनरेस्ट आता है तो हमारे यहाँ पर इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं एक कंसर्न का कारण बन सकता है, एक परेशानी का कारण बन सकता है। ठीक है, आप देखोगे इकोनॉमी में वैसे ही एक्यूट डिस्ट्रेस का सामना करना पड़ रहा है। लेबर की अगर बात करें तो वैसे ही बहुत सारे परेशानियों का सामना कर रहा है, बहुत सारी स्क्रूटनी उनके हो रही है, फिर उसके बाद में उनको जॉब मिल रही है, उसके बाद में भी अगर टाइम पे उनको पेमेंट नहीं दिया जाएगा तो वो कितना गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ज़रूरत क्या है कि लेबर को हमेशा, लेबर के कंसर्न्स को हमें सेंटर में रख के और उनकी इन प्रॉब्लम को एड्रेस करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। Next article beyond the new facade. Article लिखा हुआ माधव गोडबोले। देखो, ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई अभी, जिस नई पार्लियामेंट का जो फाउंडेशन स्टोन पुट किया गया था उसको बोला जा रहा है पीपल्स पार्लियामेंट। हमें पता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 79 जो है वो एनविसाज करता है कि हमारी पार्लियामेंट जो है प्रेसिडेंट और दो हाउसेस से मिलकर बनी हुई रहती है। बट ये फाउंडेशन स्टोन जब पुट किया गया तो प्रेसिडेंट ना तो प्रेसिडेंट प्रेजेंट थे और ना ही राज्यसभा के चेयरमैन जो कि वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो वहाँ पर इन्वाइटेड थे। तो आप ये देखोगे तो यहाँ पर थोड़ी सी एक कंसर्न आना शुरू हो जाती है कि वाकई में क्या हम एक डेमोक्रेटिक प्रोसीजर का फॉलो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। दूसरा, जो कंस्ट्रक्शन है नई पार्लियामेंट का, उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। उन क्वेश्चंस में अगर हम देखें, देखो सेंट्रल विस्टा अपने आप में देखो कि सुप्रीम कोर्ट में तो इस सेंट्रल विस्टा से रिलेटेड पिटिशन ऑलरेडी दायर हो चुकी है कि क्यों बनाई जाए, क्या ज़रूरत है, क्योंकि उसी की वजह से तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ना कि जब तक हम क्लियर वर्डिक्ट ना दे दें तब तक आप फुल फ्लेजेड कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को शुरू मत करना, बट केवल फाउंडेशन स्टोन आप 10 दिसंबर को रख सकते हो, जो कि गवर्नमेंट ने रखी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रखी, बट पॉइंट नरेंद्र मोदी जी ने रखी। बट पॉइंट क्या है कि पार्लियामेंट से रिलेटेड हमारे यहाँ पर कुछ कंसर्न्स हैं। पहली चीज़, क्या हमें इतनी बड़ी पार्लियामेंट की ज़रूरत है? नंबर दो, अगर ज़रूरत भी है तो क्या पॉपुलेशन ही एक ऐसा बेसिस है जिसके बेसिस पे पार्लियामेंट की साइज़ है वो इंक्रीज होनी चाहिए? दो question. Number three number three question क्या है कि पार्लियामेंट की जो फंक्शनिंग है वो अभी तक देखें रिसेंट टाइम में तो कहीं ना कहीं जो मेन जो डेमोक्रेटिक काम होने चाहिए, जहाँ पर डिबेट, Discussion, डेलिब्रेशन होने चाहिए, उनको साइड लाइन में पटक दिया है, बिल्कुल साइड कर दिया है, या वो या तो जानबूझ के या फिर बड़े आसानी से कन्वीनियंटली, जैसे कोविड नाइन्टीन का क्राइसिस का आ गया तो इसका सहारा लेकर के।
तो ये तीन सवाल जो है इनके जवा-, जवाब हमारे पास में होने चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि देखो कॉन्स्टिट्यूएंसीज का जो डिलिमिटेशन होगा तो उसके बाद में लगभग लोकसभा में तो आठ सौ अट्ठासी मेंबर आएंगे, तो राज्यसभा में तीन सौ चौरासी मेंबर्स आएंगे, तो टोटल आप मिला करके देखोगे तो बारह सौ बहत्तर मेंबर्स हो जाएंगे। तो क्या वाकई में इन सारे नंबर्स को देखें तो ओवरऑल एनलार्ज पार्लियामेंट की ज़रूरत है? देखो पार्लियामेंट की एफिकेसी और एफिशिएंसी की बात करें तो वो इंक्रीज़ की जा सकती है on the basis of the reforms, जो कि बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने या जो भी स्कॉलर्स हैं, नॉलेजेबल पीपल हैं, उन्होंने जो एक रिफॉर्म सजेस्ट किए हुए हैं वो रिफॉर्म्स लाने की बजाय बजाय की एनलार्ज्ड साइज। एक तो ये पॉइंट यहाँ पे बोलना चाह रहा है राइटर। दूसरा, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज की अगर बात करें तो उनको डिलिमिटी, डिलिमिटेशन उनका किस बेसिस पे होगा, दो हज़ार इक्कीस के सेंसस पे। तो यहाँ पर राइटर सीधा बोल रहे हैं कि ये तो अपने आप में इंडिया के फेडरलिज्म पे एक अपने आप में चैलेंज बन के आएगा। वो कैसे कि बोले साउथ इंडियन स्टेट्स ने अपनी पॉपुलेशन को बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया है, बट नॉर्थ इंडियन स्टेट्स की जो पॉपुलेशन है वो लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो इस वजह से नॉर्दर्न स्टेट्स जो हैं उनको ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन मिलेगा as compare to southern states. तो ये तो अनईक्वल पोजीशन ला दे, ला देगा। तो ये एक कहीं ना कहीं नॉर्थ साउथ कॉन्फ्रंटेशन का एक और कारण बन सकता है, जैसे कि ऑफिशियल लैंग्वेज को लेके हुआ था नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे। बट यहाँ पर थोड़ा सा पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव है, ये हमारा बिल्कुल काम का नहीं है। मेन जो चीज़ थी वो मैंने बताई कि नॉर्थ साउथ कॉन्फ्रंटेशन यहाँ पर हो सकता है। इसके अलावा अगर हम देखें फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की, ये जो नॉर्थ साउथ कॉन्फ्रंटेशन पॉपुलेशन वाला पॉइंट है ना, इसी को एक्सटेंड कर रहे हैं राइटर यहाँ पे कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन को जो टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस दी गई थी उसमें दो हज़ार ग्यारह के सेंसस को कंसिडर करने के लिए बोला कि जो पॉपुलेशन डेटा है आपके पास में दो हज़ार ग्यारह का, उसको आप कंसिडर करो और फिर उसके हिसाब से रेवेन्यू को डिवाइड करो स्टेट्स के बीच में और स्टेट्स और सेंटर के बीच में। ओके, तो इस तरीके से आप देखोगे अभी तक जो फॉर्मूला चलता आ रहा था उसमें क्या था, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स की पॉपुलेशन के डेटा को कंसिडर करना, जिसमें सीधा सा ये कहा गया था कि जो भी स्टेट पॉपुलेशन कंट्रोल को ज-, कंट्रोल करने के लिए जितना अच्छा काम करेगा उसको उतना ज़्यादा फंड मिलेगा। बट दो हज़ार ग्यारह की सेंसस को अगर आप कंसिडर करते हो तो दो हज़ार ग्यारह में तो भाई वही बात, नॉर्दर्न स्टेट्स की पॉपुलेशन बहुत इंक्रीज हो गई, जबकि सदर्न स्टेट्स ने अपनी पॉपुलेशन को बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया। तो इस केस में तो सदर्न स्टेट्स कहीं ना कहीं मार्जिनलाइज हो जाएंगे, तो उनको कहीं ना कहीं ऑब्जेक्ट करने का मौका मिलता है और उन्होंने ऑब्जेक्ट किया भी था। तो सेम चीज़ अभी इस पार्लियामेंट के जो डिलिमिटेशन के बाद में जो सीट्स का डिवीजन होगा, रिप्रेजेंटेशन को जो इंक्रीज किया जाएगा, उसमें सदर्न स्टेट्स कहीं ना कहीं अपने कंसर्न्स को राइज करेंगे। इंडिया ने देखो कंट्रोवर्शियल क्वेश्चंस को बहुत बार पोस्टपोन किया, जैसे कि ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करो या फिर रिजर्वेशन की बात करो एस सी एस टीज़ के लिए, या फिर पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूएंसी की डिलिमिटेशन की बात करो। ठीक है, अभी तक भी आप देखोगे नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में टू थाउजेंड वन के टाइम पे थोड़ा बहुत वेरिएशन किए गए थे, फिर उसके बाद में अभी तक पोस्टपोनमेंट पोस्टपोन किए जा रहे हैं, नंबर ऑफ सीट्स इंक्रीज नहीं किए हैं। ठीक है, तो इस तरीके से डिलिमिटेशन को भी हमने यहाँ पर पोस्टपोन किया गया है।
तो इसमें आप देखोगे तो उस चीज़ को अगर आप करते हो अभी तो कितनी बड़ी परेशानियां होती रहेंगी। देखो आने वाले टाइम पे थोड़ा सा ये चैलेंजिंग तो साबित होने ही वाला है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और हैं कि किस तरीके से हमारी पार्लियामेंट जो है वो फंक्शन कर रही है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और राइज होते हुए दिखाई दे रहे हैं पार्लियामेंट की फंक्शनिंग पे कि पिछले कुछ सालों की बात की जाए तो पार्लियामेंट जो कि अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर है डेमोक्रेसी का। डेमोक्रेसी के तीन पिलर्स होते हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव्स और जुडिशरी। तो लेजिस्लेचर जो है वो अपनी कहीं ना कहीं क्रेडिबिलिटी लूज करती हुई दिखाई दे रही है। बहुत सारे नॉलेजेबल पर्सन्स और साथ में एक्सपर्ट्स ने भी बहुत सारे रिकमेंडेशन दिए कि किस तरीके से पार्लियामेंट की फंक्शनिंग को इम्प्रूव किया जाए, बट उनको कोई अटेंशन नहीं दी गई है। अगर डीलिमिटेशन की बात करें जो कि अभी बाकी है, तो उसमें number of representation representatives increase होंगे, तो उसकी वजह से हमें बोथ हाउसेज की साइज़ है उसको भी इंक्रीज़ करने की ज़रूरत थी, जिसको अभी एड्रेस किया गया है और उस पर ध्यान भी दिया गया है बड़ी अर्जेंटली। बट आप देखोगे कि एक मीनिंगफुल बिजनेस कैसे कंडक्ट होगा उस पर बड़े सवाल हैं, वो इम्पॉसिबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्योंकि अभी आप देखो अपोजिशन के जो मेंबर्स हैं वो डिसरप्ट करते रहते हैं फंक्शनिंग को, वो चिल्लाते रहते हैं, स्लोगन्स बोलते रहते हैं बार बार में, जो मेन वेल है वहाँ पर आकर मार्च करते हैं और फिर बाद में जो अपने नोटिस बोर्ड्स हैं उनको दिखा करके और कैसे भी करके प्रिजाइडिंग ऑफिसर को थ्रेटन करते हैं कि भाई आप इस हाउस की फंक्शनिंग को या इसको जो भी अभी चल रही है सिटिंग इसको कैंसिल करो। तो इस तरीके से आप देखो ऑर्डरली अगर बिजनेस कंडक्ट करवाना है तो उसमें बिजनेस कमिटीज़ का रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर कमिटीज़ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं राइटर, ठीक है। इमरजेंसी पीरियड के टाइम पे इंदिरा गांधी ने भी बहुत कोशिश की थी कि जो पार्लियामेंट की फंक्शनिंग है उसमें रिफॉर्म्स के तौर पे एक चीज़ की जा सकती है कि कमेटी सिस्टम को एम्पावर किया जाए। बट वही बात है कि उस टाइम पे थोड़ा सा एप्रीहेंशन बहुत ज़्यादा था, इंदिरा गांधी का जो रोल था वो बहुत ज़्यादा मतलब सुपीरियर हो गया था और जो अपोजिशन थे वो कहीं ना कहीं इस चीज़ में अगेंस्ट में खड़े थे इंदिरा गांधी के। तो वही चीज़ अभी current prime minister Narendra Modi के सामने भी है कि वो किस तरीके से पार्लियामेंट्री फंक्शनिंग को प्रॉपर वे में कंटिन्यू करने के लिए कमेटी सिस्टम को कैसे एम्पावर करेंगे। तो ये अपने आप में थोड़ा चैलेंजिंग होने वाला है। कमेटी सिस्टम की अगर बात करें तो एक इफेक्टिव और एक क्रेडिबल वे में अच्छा कदम हम समझ सकते हैं। अगर हम देखें, अगर इन कमिटीज़ की मेकिंग की बात करें या फिर इनकी फंक्शनिंग की बात करें तो सबसे पहली बात तो ये नॉन पार्टीशन वे में काम करने चाहिए। ऐसे नहीं कि जो आइडियोलॉजीज़ हैं वो कहीं ना कहीं ज़्यादा वहाँ पर इम्पोज होने लग जाए। इसके अलावा ओपन डेलिब्रेशन होना चाहिए इन कमिटीज़ का, पब्लिक डोमेन में पूरा ओपन, जैसे हम देखते हैं ना लोकसभा राज्यसभा की फंक्शनिंग, उसी तरीके से कमिटीज़ के डिस्कशंस को भी ओपन करना चाहिए। इन कमिटीज़ में एनजीओज या फिर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के पर्सपेक्टिव को भी स्पेस मिलना चाहिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बातचीत कर सके और उनके भी आइडियाज़ को इन्वॉल्वमेंट मिल सके। साथ में कमेटी की मीटिंग्स को इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट और डिजिटल मीडिया के थ्रू ओपन करना चाहिए, जैसे कि यूके और यूएसए में जो पीबीएस चैनल है उसके थ्रू ये चीज़ बार-बार दिखाई जाती है कि कमेटीज़ में क्या Discussion चल रहा है। मतलब इनकी जो पूरी फंक्शनिंग है उसका डिसेमिनेशन होना चाहिए, प्रसारण होना चाहिए। करंटली हम देखते हैं मिनिस्टर्स कमेटी में इतनी बार जाते नहीं है। पार्लियामेंट की ट्रांजैक्शंस की बात करें तो देखो कमेटीज़ के थ्रू अगर बिजनेस कंडक्ट होता है तो अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से काम हो, हो सकता है। जितने प्रिविलेजेस पूरे हाउस को मिली हुई है वो प्रिविलेजेस कमेटी को देनी चाहिए। तो कमेटीज़ क्या होगी फिर एफिशिएंट वे में काम कर पाएगी और एक पार्लियामेंट का एक सब पार्ट के तरह हम कंसिडर कर सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर है उनको भी एनकरेज होना, एनकरेज मतलब एक एनकरेजमेंट होना चाहिए कि वो कमेटीज़ के सामने जाकर के अपनी बात रख सकें। तो अल्टीमेटली पॉइंट यहाँ पर जो आ रहा है that is committees को एम्पावर करने की ज़रूरत है और, और क्या-क्या चीज़ें हमें करने की ज़रूरत है वो हमने देखी। इंडिया जो है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसीज, जो भी वर्ल्ड की पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसीज हैं उनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट कर सकता है। एक लेजिस्लेशन हमारे यहाँ पर होना चाहिए जिसमें पार्लियामेंट की फंक्शनिंग से रिलेटेड पूरी डिटेल्स अवेलेबल हो, जहाँ पर आप देखोगे एक एनुअल कैलेंडर भी अवेलेबल हो जिसमें कि हाँ एक सेशन का मिनिमम ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, कितने सेशन होंगे, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज़ में ये प्रैक्टिस ऑलरेडी अडॉप्ट की जा रही है, चाहे वो यूके हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे न्यूजीलैंड हो। तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव रेगुलेशंस है ना, इनको हमें भी अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर हम देखें तो पार्लियामेंट का आप देखोगे इंटरनेशनल ट्रीटीज़ को अप्रूव करने का जो एक स्पेस है या फिर जो से है वो और इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। मतलब जो इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस है उन्हीं को अडॉप्ट करो। जैसे इंटरनेशनल ट्रीटी कोई भी साइन होती है तो पार्लियामेंट का अप्रूवल लेने की ज़रूरत है, तभी तो एक डेमोक्रेटिक मैनर में ये चीज़ें फाइनलाइज हो पाएंगी। ठीक है, इसी तरीके से इंटेलिजेंस के से रिलेटेड कोई फंक्शन हो या फिर इन्वेस्टिंग एजेंसीज के रिलेटेड कोई भी रिव्यू हो रहा हो, इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिंग एजेंसीज के अगर रिव्यू करना हो तो भी पार्लियामेंट का से हमें बढ़ाने की ज़रूरत है। बाद में राइटर ये बोल रहे हैं, मेरी एक बुक है जिन जो 2011 में थी, India's parliamentary democracy on trial, जिसमें मैंने बहुत सारे सजेशंस दिए हैं। उन सजेशंस में से एक दो सजेशंस हमने अभी डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है द फूड सिक्योरिटी बार्गेन। यह आर्टिकल लिखा हुआ है अशोक गुलाटी और जोनाथन हेपबर्न के द्वारा। ठीक है, इस आर्टिकल में अगर हम देखें तो डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड ये पूरा आर्टिकल है जिसमें हम देखेंगे फूड सिक्योरिटी और हमारे यहाँ जो सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है उससे रिलेटेड। ठीक है, तो और क्या रिफॉर्म्स लाए जाने की ज़रूरत है और इससे रिलेटेड डब्ल्यूटीओ का लेटेस्ट कौन सा समिट हुआ जिसमें डिटेल बातचीत हुई थी। तो देखते हैं।
देखो, डब्ल्यूटीओ के रूल्स की बात की जाए तो वहाँ पर हमेशा से कोई भी डिसीजन लिया जाता है तो कंसेंसस के साथ में लिया जाता है, बातचीत होती है और सभी जो मेंबर्स हैं उनके साथ में उनका एग्रीमेंट कंसिडर किया जाता है। तो एक तो फूड सिक्योरिटी को सपोर्ट देना, ये अपने आप में डब्ल्यूटीओ बहुत इंपॉर्टेंटली जानता है। रूरल लाइवलीहुड की बात करें या फिर जो फंक्शनिंग है मार्केट की, उसको प्रॉपर वे में काम करवाना, जिससे कि फूड और एग्रीकल्चर जो सेक्टर है वो अच्छे से परफॉर्म कर सके। तो यहाँ पर आप देखोगे डब्ल्यूटीओ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बट जब कुछ एम्बिशियस रिफॉर्म्स की बात की जाए जिसका कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है डब्ल्यूटीओ की रूल बुक में लाने की, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं एक सस्टेन्ड एंगेजमेंट की ज़रूरत है मेंबर कंट्रीज़ में कि लगातार उनके बीच में डायलॉग स्टैब्लिश हो और फिर बाद में नेगोशिएशन से अप्रोच किए जा सकें। ठीक है, तो इस चीज़ पर यहाँ पर मेन फोकस किया जा रहा है कि किस तरीके से आगे अभी क्या है, डब्ल्यूटीओ का कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। जो अपीलेट ट्रिब्यूनल है डब्ल्यूटीओ का, उसमें जो मेंबर्स का अपॉइंटमेंट होना था उसको डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने स्टॉप भी कर दिया। तो इस वजह से डब्ल्यूटीओ अभी कहीं ना कहीं आप कह सकते हो ब्रेक लगे हुए हैं। पर जो एक पर्टिकुलर इशू है जो कि इंडिया के लिए बड़ा कंसर्निंग है, तो वो देखें तो करंट सब्सिडी रूल की अगर बात करें, जो सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है फार्मर्स को, उसकी बात करें तो हमें ज़रूरत है कि थोड़ा सा और रूम प्रोवाइड किया जाए डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए, जिससे कि आज कोविड नाइन्टीन क्राइसिस चल रहा है और वैसे भी आप देखो हमारे अंडर नरिशमेंट लगातार बना हुआ अभी तक भी ख़त्म नहीं हुआ है। जैसे कि हमने एन एफ एच एस की जो रिपोर्ट पाँचवें राउंड की देखी है उसकी, तो उस हिसाब से देखें तो हमारे यहाँ पर या डेवलपिंग कंट्रीज़ में अभी भी स्पेस कम है सब्सिडीज़ प्रोवाइड करने का। दूसरा अगर हम देखें तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बेसिस पे प्रोक्योरमेंट होता है और दूस और इसके अलावा फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए हमारे यहाँ पर पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम भी चलाए जाते हैं, एफ सी आई जो कंडक्ट करता है। तो डब्ल्यूटीओ का 2013 का जो बाली मिनिस्ट्रियल डिसीजन था, बाली में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी डब्ल्यूटीओ की, उसमें ये कंफर्मेशन हुआ था कि कोई भी मतलब अगर लीगल डिस्प्यूट से लीगल डिस्प्यूट को कोई राइज करता है तो वो केवल इस बात पर डिपेंडेंट ना हो कि भाई हाँ किसी भी स्कीम को किस तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, डेटा में इम्प्रूवमेंट है कि नहीं, ट्रांसपेरेंसी किस तरीके से बढ़ती जा रही है या नहीं, कम से कम इस बात को लेकर तो कोई लीगल डिस्प्यूट को राइज नहीं करेगा। और इस चीज़ के लिए मिनिस्टर्स ने बाली में जो मिनिस्ट्रियल डिसीजन हुआ था उसमें यह एग्री भी किया था कि वाकई में नेगोशिएशंस होने की ज़रूरत है जिससे कि एक परमानेंट सॉल्यूशन अचीव किया जा सके। ये जो एक तो कौन सी पब्लिक स्टॉक होल्डिंग की बात करें और एक ये जो एमएसपी के तौर पे जो सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है, तो ये जो चीज़ है इस पर बाली की मिनिस्ट्रियल मीटिंग ऑलरेडी हो रखी है और इसमें कहीं ना कहीं नेगोशिएशन की एक कह सकते हैं ना कि हाँ वाकई में फ्यूचर में होने चाहिए, उसके लिए एक्सेप्टेंस भी थी। बट आप देखोगे डब्ल्यूटीओ मेंबर्स के बीच में बहुत सारे और भी जिनके बारे में उनको एक अपने आप में उनके बारे में रिसर्च या फिर आप कह सकते हो कि कुछ नए रेजोल्यूशंस लाने की ज़रूरत है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है एक तो फार्म सब्सिडी रूल लेकर के आने की, किस तरीके से फार्म सब्सिडीज़ को अलाउ करना चाहिए और कहाँ पर रोकना चाहिए, क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज़ अगर इस तरीके की सब्सिडीज़ देते हैं ना तो डेवलप्ड कंट्रीज़ अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाते हैं। जैसे यूएसए, यूएसए अपने फार्मर्स को सब्सिडी देता है, बट इंडिया की तरफ से जो एमएसपी पे प्रोक्योरमेंट होता है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं ऑब्जेक्शन करते हुए दिखाई देते हैं डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रीज़। ठीक है, दूसरा, बहुत सारे कंट्रीज़ हैं वो मार्केट एक्सेस को इम्प्रूव करने की बात कर रहे हैं, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन लाने की बात कर रहे हैं, तो इन चीज़ों पर डब्ल्यूटीओ की बजाय वो फोकस किस पे कर रहे हैं, रीजनल टॉक्स पे या फिर बायलैटरल टॉक्स पे। दो कंट्रीज़ के बीच में रिलेशंस हैं तो वहाँ पर मार्केट को कैसे यूज़ किया जा सकता है, या फिर रीजनल जैसे आरसीईपी की की बात हमने की तो वहाँ पर डब्ल्यूटीओ की रेलेवेंस कहीं ना कहीं कम होती चली जाती है। डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने आपको पता है कि डब्ल्यूटीओ का जो अपेलेट बॉडी है वहाँ पर अपॉइंटमेंट्स को रोक दिया, तो वो पैरालिसिस में जा चुकी है। अब सेटलमेंट फंक्शन ही प्रॉपरली काम नहीं करेंगे तो किस तरीके से आप देख सकते हो कि rule based multilateral trading system अपने आप को सस्टेन करवा पाएगा, तो वो भी अपने आप में एक बड़ा इशू चल रहा है अभी करंटली डब्ल्यूटीओ की जो फंक्शनिंग है उसमें रुकने में। इसी तरीके से इंडिया में हम देखते हैं कि जो सब्सिडी है वो हमारे मार्च में डिक्लेयर की जाती है और डब्ल्यूटीओ की कमेटी जो है, है ना, एग्रीकल्चर, तो उन्होंने प्रोक्योरमेंट रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं उन पे बहुत चीत बहुत बार बातचीत भी हो चुकी है कि पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम जो इंडिया में हम करते हैं एफसीआई के थ्रू, उन पर कहीं ना कहीं अटेंशन दिया जाए, क्योंकि ये जो चीज़ है इसकी वजह से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होती है। बट आप देखोगे अभी हम बातचीत करें तो करंट जो सिनेरियो है इसके हिसाब से फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने में जो पब्लिक स्टॉक होल्डिंग थी ना उसने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया, जिसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, जिसमें सस्ते में और फ्री में अनाज उपलब्ध कराया गया था जो भी गरीब लोग हैं उनके उनके लिए। अगर हम अभी देखें जो इंडिया की तरफ से ये जो सबमिशन दिए गए थे, पूरी डिटेल दी गई थी, तो यहाँ पर ये बता रहे हैं कि जो एग्रीड सीलिंग है, मतलब एक फिक्स रेट बताई हुई है कि कितना सब्सिडी आप दे सकते हो, तो इंडिया ने जो सब्सिडी प्रोवाइड की है वो उस सब्सिडी जैसा जितना मैक्सिमम अलाउ किया हुआ है ना उससे ज़्यादा दे दिया। क्योंकि हुआ क्या था, डी मिनिमिस प्रोविज़न, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, डी मिनिमिस प्रोविज़न किससे रिलेटेड है, तो ये देखो डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड है। इसमें ये फाइनल किया गया था कि ग्लोबल ट्रेड बॉडी डब्ल्यूटीओ में कि एग्रीकल्चर के लिए सब्सिडी आप कितनी अलाउ कर सकते हो, तो डेवलपिंग कंट्रीज के लिए अलाउ किया गया था दस परसेंट, ठीक है। तो 10% से ज़्यादा सब्सिडी हमारे यहाँ पर देनी पड़ गई क्योंकि हमारे यहाँ पर फूड क्राइसिस आ गए। तो इस चीज़ पर कहीं ना कहीं आप देखोगे तो ये जो चीज़ है ना, तो ये इमरजेंसी की वजह से हुई है। ओवरऑल अगर हम देखें मार्केट प्राइस सपोर्ट की बात करें कि किस तरीके से हमारे यहाँ पर आप सपोर्ट प्रोवाइड करते हो और कितना डब्ल्यूटीओ की जो टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस कह सकते हैं या जो डब्ल्यूटीओ ने स्टैंडर्ड दे रखा है उसके हिसाब से प्राइस कितनी होनी चाहिए और मार्केट में हमारे यहाँ पर प्रेवलेंस कितनी रहती है। तो दो यहाँ पर इंपॉर्टेंट टर्म्स आती है। एक तो आ जाती है कि जो अप्लाइड एडमिनिस्टर्ड प्राइस कि कितना सरकार दे रही है, और दूसरा एक्सटर्नल रेफरेंस प्राइस कि ओवरऑल डब्ल्यूटीओ मेंबर्स के बीच में अगर ट्रेड हो रहा है तो उसके लिए कितनी प्राइस। इन दोनों के बीच का जो गैप होता है ना, वो हमारे यहाँ पर सपोर्ट की तरह कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि जो एक्सटर्नल रेफरेंस प्राइस है जिसको ईआरपी हम बोलेंगे, वो तो देखो स्टैंडर्ड डब्ल्यूटीओ के हिसाब से हम कह सकते हैं कैलकुलेशन, जबकि एडमिनिस्टर्ड मतलब गवर्नमेंट कितना दे रही है उसकी बात करें एपी का, तो इन दोनों के बीच का जो गैप हुआ तो डेफिनेटली अगर एडमिनिस्टर्ड प्राइस ईआरपी से ज़्यादा है तो वो सपोर्ट ही तो हुआ फार्मर्स को। तो उस चीज़ को लेकर के कहीं ना कहीं हम चीज़ों को आप देख सकते हो कि और नेगोशिएशंस की ज़रूरत है, यहाँ पर राइटर बता रहे हैं। क्योंकि आप देखोगे 1986-88 के लेवल को रेफरेंस की तरह लिया जाता है कि 1986 से 88 के बीच में जो प्रोडक्शन रहा उस टाइम पर जितना कुछ आउटकम था तो उसके रेफरेंस के हिसाब से आप 10% सब्सिडी दे सकते हो। तो भैया आप एक चीज़ बताओ, 1986 से 88 से कंपेयर आज अगर करें 2016 से 18 का डेटा, तो आपको क्या वो का वो ही प्रोडक्शन लेवल दिखाई दे रहा है? नहीं ना। जबकि डेवलप्ड कंट्रीज़ में तो उस टाइम पर भी उतना ही प्रोडक्शन था जितना आज है, तो उनके लिए तो देखो 5% अलाउ किया हुआ है सब्सिडी और हमारे यहाँ पर 10%। तो आप एक चीज़ बताओ, जो उनको 5% दिया हुआ है उसमें तो कोई वेरिएशन है नहीं, हमारे यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ गया और उसको आपने 10% पर फिक्स कर रखा है, तो आप कैसे इस चीज़ को जस्टिफाई कर सकते हो कि 1986-88 का जो प्रोडक्शन लेवल है वो आज भी रेलेवेंट है? तो ये बड़ा सवाल आता है, आगे हम इसमें आर्टिकल में देखेंगे भी। तो पॉइंट यहाँ पे आ जाता है कि ईआरपी को सेट किया जाता है 1986 से 88 के लेवल पे। अब उस ईआरपी को आप कितना प्रोडक्शन हो रहा है, एलिजिबल प्रोडक्शन, एलिजिबल प्रोडक्शन का मतलब होता है जिसका ट्रेड हो रहा हो, ठीक है, तो एलिजिबल प्रोडक्शन का मतलब ट्रेड हो रहा हो, उस वॉल-, उस प्रोडक्शन के वॉल्यूम से आप इस ईआरपी के इस गैप को मल्टीप्लाई कर दो तो उतना आपका हो जाता है सपोर्ट। तो ओवरऑल अगर देखें तो राइस की यहाँ पर बात की जा रही है, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं, ध्यान से देखें आप। जो गवर्नमेंट है वो एडमिनिस्टर्ड प्राइस प्रोवाइड कर रही है 375.41 डॉलर पर टन, ठीक है, जबकि ईआरपी डिसाइडेड है राइस के लिए कितना, 262.51 पर टन, ये डॉलर्स के हिसाब से। तो ओवरऑल दोनों का डिफरेंस कितना आता है वो, और ओवरऑल प्रोडक्शन देखें जिसको एलिजिबल प्रोडक्शन बोल रहे हैं, जिसका ट्रेड होता है उसकी बात करें तो that is 1.33 million ton. तो ओवरऑल आप देखोगे तो टोटल मार्केट प्राइस सपोर्ट कितना आ रहा है, पाँच बिलियन डॉलर का। इंडिया इंडिया की बात की जा रही है। तो ये जो चीज़ है ना, ये कहीं ना कहीं अभी भी एड्रेस होने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेड प्राइस और ईआरपी के बीच में जो गैप है उसके हिसाब से देखें तो पाँच बिलियन डॉलर का सपोर्ट जा रहा है। बट रियल सेंस में आप देखोगे तो हमारे यहाँ पर तो सबसिस्टेंस बेस्ड ज़्यादा एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं। जो किसान हैं वो अपनी खुद की ज़रूरतों के लिए ज़्यादा यहाँ पर हमारे हम, हमने देखा लगभग 85% जो फार्म होल्डिंग है वो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स के हाथ में है। ठीक है, गवर्नमेंट के फिगर्स की अगर बात करें तो ये तो हो गया राइस की बात ऊपर वाली। अब करते हैं वीट सपोर्ट की। तो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेड प्राइस आप देखोगे 263.15 डॉलर पर टन, और जबकि ईआरपी कितनी है वीट के लिए 2018-19 में दो सौ चौंसठ डॉलर पर टन। तो डिफरेंस कितना सा है, माइनर सा। तो एक बार तो वीट भी क्रॉस करने वाला था। तो इसमें क्या है, तो डब्ल्यूटीओ की जो प्रोविजंस अगर वो ब्रीच होते हैं तो फिर इंडिया पर भी सवाल उठते हैं। तो क्यों ना फिर ये जो डी मिनिमस मतलब मिनिमम लेवल आपने जो डिसाइड कर रखा है ना, इसको आप चेंज करो। ठीक है, तो इसके बीच में इसके लिए ज़रूरत क्या है, एक परमानेंट सॉल्यूशन पे पहुंचने की ज़रूरत है, जिसके लिए वाकई में जो मेंबर्स हैं वो डेलिबरेटली बातचीत कर सके और हमारे जैसे कंट्रीज़ जो हैं डेवलपिंग कंट्रीज़, वहाँ पर फूड सिक्योरिटी के क्वेश्चन को एड्रेस किया जा सके। देखो वैसे तो हम देख सकते हैं कि अब जो मेंबर्स हैं उनके बीच में व्यूज़ जो है वो डाइवर्स होते हुए दिखाई देते हैं। एक मेंबर कुछ और कहता है तो दूसरा मेंबर उसके जस्ट अगेंस्ट या फिर साइड में कुछ और बातें करने की कोशिश करता है। तो डब्ल्यूटीओ मेंबर्स ने जिस तरीके से 1986-88 का ईआरपी डिफाइन किया कि भाई ईआरपी जो है वो 1986 से 88 के बीच का हम स्टैंडर्ड लेकर के चलेंगे, तो आपने ग्लोबल प्राइस वेरिएशन जो कि 2007-8 या 2010-11 के बाद में जो देखे गए हैं, क्योंकि प्राइसेस बहुत बढ़ गए हैं फूड स्टफ में, तो आपने उनको इग्नोर क्यों किया है? इस वॉलेटिलिटी को भी हमें इंक्लूड करने की ज़रूरत है कि वाकई में अभी रिसेंटली फूड प्राइसेस इंक्रीज हुए हैं, और अगर इन पाँच सालों के वेरिएशन को हम कंसिडर नहीं करेंगे तो क्या वाकई में आप एक रूल बेस्ड ट्रेडिंग या इंटरनेशनल सिस्टम को आप प्रमोट कर सकते हो या सस्टेन करा सकते हो, जिसकी वजह से कि आज की जो वॉलेटिलिटी है उनको भी एक्सेप्ट किया जा सके। तो इस तरीके से ज़रूरत क्या है, एक परमानेंट सॉल्यूशन के लिए फिर से नेगोशिएशंस शुरू होने चाहिए, कम से कम फूड सब्सिडी और फूड सिक्योरिटी के लिए जो हमारे पब्लिक स्टॉक होल्डिंग है उसके लिए। ठीक है, फिर आप बात करो मिनिमम मैक्सिमम लिमिट की अगर बात करो तो उस टाइम पर आपको इंटरनेशनल मार्केट की जो प्राइसेस चल रही हैं तो आप उसका ज़्यादा दिमाग में मत लेकर के आओ।
तो फर्स्ट ऑप्शन, ऑप्शन तो क्या हो गया कि ये जो वॉलेटिलिटी वाले ईयर्स थे इन जिनमें कि प्राइस हाइक देखा गया है, आप उनको कंसिडर करो। और इसके अलावा एक और ऑप्शन दे रहे हैं यहाँ पर राइटर्स कि अगर फार्मर्स को या फिर हमारे यहाँ पर जो सपोर्ट प्राइस प्रोवाइड की जा रही है उसको आप छूट दे दो। अगर मान लो ईआरपी आपने कुछ फिक्स कर रखी है, ठीक है, तो उससे अगर नीचे ही अगर सपोर्ट दिया जा रहा है फार्मर्स को और वो सपोर्ट चाहे 15% चल जाए चाहे 20% चल जाए तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। कहने का मतलब इंटरनेशनली जो मैक्सिमम लिमिट डिसाइड की हुई है ना, उससे अगर एडमिनिस्टर्ड प्राइस कम ज-, कम है, ठीक है, उस लिमिट में ही है, फिर चाहे वो कितना ही सब्सिडी प्रोवाइड कर दे तो वहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ एक सोल्यूशन हो सकती है। तो इसके लिए जो मेंबर्स हैं उनको लगातार इस चीज़ पे बातचीत करने की ज़रूरत है। और जो जिस वॉल्यूम को एलिजिबल प्रोडक्शन कहा जाता है उसको हमें एक चीज़ बड़ी ध्यान से देने, ध्यान देने की ज़रूरत है कि जो डोमेस्टिक आउटपुट है ना उसमें किसको आप कंसिडर कर रहे हो एलिजिबल प्रोडक्शन के लिए। क्योंकि हमारे यहाँ पर जो मेन पॉइंट आ जाता है ना वो ये कि सबसिस्टेंस के लिए एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस ज़्यादा की जाती है खुद की घर की ज़रूरतों के लिए, ठीक है, तो उसको भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। अगर इंडिया के सपोर्ट सिस्टम को हम देखें इंडिया में, तो वो कहीं ना कहीं आप देखोगे पिछले कई सालों में दो हज़ार एक, दो हज़ार से दो हज़ार एक से लेके दो हज़ार, दो हज़ार एक से लेकर के वो तो निगेटिव में जा रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो डोम, क्योंकि जो OECD का जो स्टैंडर्ड है, organisation of economic cooperation and development OECD का, तो इससे इन्होंने जो स्टैंडर्ड्स एक्सेप्ट कर रखे हैं, अडॉप्ट कर रखे हैं, उसके हिसाब से अगर हम कंपेयर करें इंडिया के सपोर्ट को तो 2000 से दो, दो हज़ार, दो हज़ार एक से लेके अब तक का जो सपोर्ट है वो नेगेटिव जोन में चल रहा है, क्योंकि डोमेस्टिक मार्केट प्राइस है उसको अगर हम इंटरनेशनल मार्केट प्राइस से कंपेयर करें तो उसके तरीके से, क्योंकि OECD में मेथड कौन सा यूज होता है, प्रोड्यूसर सपोर्ट एस्टिमेट मेथडोलॉजी, ठीक है, तो उसके हिसाब से इंडिया में तो सपोर्ट दिया ही नहीं जा रहा, बहुत कम सपोर्ट दिया जा रहा है। तो वो चीज़ भी कहीं ना कहीं हाँ, इंडिया के लिए राइज करने का पॉइंट बनता है जिसके ऊपर डिस्कशंस होने चाहिए इंटरनेशनली। तो इससे हम क्या कह सकते हैं कि इनपुट सब्सिडीज़ कहाँ मिल रही है, कौन सी क्रॉप को मिल रही है। हमारे क्या होता है देखो कि कोई पर्टिकुलर एक क्रॉप के लिए हम सब्सिडी देते हैं, कोई पूरे सिस्टम की बजाय, ठीक है, सॉरी एक सिस्टम को हम ज़्यादा वो प्रेफरेंस देते हैं बजाय कि एक क्रॉप के। एमएसपी तो चलो फिर भी एक क्रॉप के लिए आपने डिसाइड कर ली लगभग 23 क्रॉप्स के लिए, बट हमारे यहाँ पे जो सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है वो सब्सिडी में जैसे इलेक्ट्रिसिटी सब्सिडी हो गई तो उसमें क्या करते हो, फर्टिलाइजर सब्सिडी हो गई, फिर ये नहीं देखते हैं कि कौन सी क्रॉप के लिए जा रही है कौन सी क्रॉप के लिए नहीं जा रही। तो वो जो चीज़ है ना, तो हमारे यहाँ पर नॉन प्रोडक्ट स्पेसिफिक सबसे सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है इंडिया में, कोई प्रोडक्ट स्पेसिफिक सब सपोर्ट प्रोवाइड नहीं किया जाता। तो इसके लिए हमें डब्ल्यूटीओ के सिस्टम में जो कैलकुलेशन होती है ना, वहाँ पर हमें थोड़ा सा इस चीज़ को कंसिडर करवानी चाहिए, इस चीज़ पे बातचीत होनी चाहिए।
एफर्ट्स फिर से शुरू करने की ज़रूरत है कि जो पब्लिक स्टॉक होल्डिंग है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनकम और लाइवलीहुड को सपोर्ट करने के लिए, और रही सही में कोविड नाइन्टीन ने ये चीज़ बड़ी क्लियर कर दी है। ठीक है, डब्ल्यू टी ओ मेंबर्स को ज़रूरत है कि वो एग्री हों एक शेयर्ड फ्रेमवर्क को फाइनल आउट करने के लिए, जिससे कि सब्सिडीज़ में रिफॉर्म लाया जा सके और जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज़ हैं जो कि ग्लोबल ट्रेड से रिलेटेड जो एजेंडाज हैं, एक क्लियर डायरेक्शन में जाते हुए हमें देखने की ज़रूरत है और टाइम फ्रेमवर्क मैनर में काम करने की ज़रूरत है जिससे कि एक कंक्लूजन निकाला जा सके टाइम बाउंड मैनर में। आप देखोगे पॉलिटिकल लीडरशिप की आप देखो तो, अ, स्टेट में भी, कंट्री लेवल पे भी और इंटरनेशनली भी देखें तो वहाँ पर पॉलिटिकल लीडरशिप की will power है वो बड़ी काम करने वाली है इस चीज़ में। फूड सिक्योरिटी की अगर बात करें तो डिसरप्शन बहुत ज़्यादा अभी देखा जा सकता है जब से यूएस चाइना के ट्रेड, ट्रेड टेंशन ज़्यादा इंक्रीज हो गए, जो ट्रेड एक तरह से ट्रेड वॉर शुरू हो गया यूएस चाइना के बीच में। रही सही में डब्ल्यू टी ओ के जो मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई थी, डब्ल्यू टी मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुई थी ब्यूनस आयर्स में जो अर्जेंटीना कैपिटल है वहाँ पे 2018 में, जो कि इनकंक्लूसिव रही थी, तो वो भी कहीं ना कहीं एक बैड आउटकम रहा रिसेंट पास्ट की अगर बात की जाए। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन की बात करें तो जी ट्वेंटी कंट्रीज जिसमें इंडिया भी है, इन सब ने कंसिडर किया था कि वाकई में फूड जो है उसका फ्री फ्लो हमें इंश्योर करने की ज़रूरत है, नहीं तो लोग भुखमरी से मर जाएंगे बजाय कि कोविड नाइन्टीन की बजाय। तो कहने का मतलब फूड सप्लाई चेन में डिसरप्शन मिनिमम होने चाहिए, इस चीज़ पर ध्यान देने की बात कही। जी ट्वेंटी मेंबर्स की मिनिस्टर्स की अगर बात करें तो उन्होंने इस चीज़ के लिए अपने कमिटमेंट को फिर से रीअफर्म किया है कि भाई कैसे भी करके हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैक्सेस को ख़त्म करने की ज़रूरत है। फूड परचेजिंग अगर हो रही है ह्यूमैनिटेरियन पर्पजेज़ के लिए, कि जहाँ पर फूड क्राइसिस जैसे गल्फ कंट्रीज़ में खाने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से और प्रॉब्लम बढ़ गई, तो वहाँ पर जो यूनाइटेड नेशन का वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है इसके अंडर में कोई एक्टिविटीज़ हो रही हैं तो वहाँ पर कोई एक्स्ट्रा टैक्सेस या टैरिफ्स ना लगाए जाएं। प्रायोरिटी क्या है? लोगों की ज़िंदगी बचाना। तो आप देखोगे दिसंबर में मीटिंग होगी जनरल काउंसिल की, जिसमें बातचीत होगी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम से रिलेटेड। तो इंडिया को अपनी तरफ से ये पूरे इश्यूज़ को हाईलाइट करने की ज़रूरत है कि किस तरीके से फूड अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट है और इंडिया में जो कुछ भी किया जा रहा है वो वेलफेयर के लिए किया जाता है, लाइवलीहुड के लिए किया जाता है, क्योंकि इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है। ठीक है, तो इसी चीज़ को कहीं ना कहीं हाईलाइट करने की ज़रूरत है हमारी कंट्रीज़ को, हमारे, हमारे जैसे कंट्रीज़ को, लाइक माइंडेड कंट्रीज़ को। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the road to getting things done.
दुर्गा दुर्गा शक्ति नागपाल ये IAS ऑफिसर हैं, अभी deputy secretary ministry of commerce and industry में, ठीक है। इनके हिसाब से अभी बताया जा रहा है कि जनरली कहा जाता है कि पॉलिसी को अगर वाकई में सक्सेसफुल होना है तो पॉलिसी का एग्जीक्यूशन क्या है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पर आप ऐसे के पर्सपेक्टिव से इस आर्टिकल को एक बार देख सकते हो, रीडिंग ज़रूर मारना। इसमें चीज़ें वैसे अगर आप देखोगे तो बड़ी आसान सी लैंग्वेज में बताया हुआ है, आप एक बार अगर रीडिंग मारो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इस पर ज़रूर से एक बार देख ही लेना, ठीक है। वैसे हम देख लेते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें बताई जा रही हैं। देखो कि जो अपनी मतलब घर से एग्जाम, देखो एनेक्डोट छोटा सा लिया है यहाँ पे, ऐसे का पर्सपेक्टिव देखो, एक छोटा सा एनेक्डोट लिया है कि घर में किस तरीके से काम होता है, उसी घर के एग्जाम्पल को आपने पुट किया है कहाँ पर, बाहर, कि मेरी मदर है एक सक्सेसफुल होम मेकर है और उनका एक ही चीज़ कहना है कि देखो किसी भी काम को करने से करने में जो इम्पोर्टेंट रोल होता है ना, वो वहाँ पर ज़्यादा कुछ प्रिपरेशन से ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि आपने एग्जीक्यूट कैसे क्या किया है, तब जाके उसका एक्चुअल टेस्ट पता पड़ता है, चाहे खाना बनाना हो चाहे कुछ भी हो। तो कहने का मतलब गवर्नमेंट की पॉलिसी फॉर्मुलेशन से लेकर के जब तक पॉलिसी एग्जीक्यूट नहीं होती तब तक हम हमारे काम को सक्सेसफुल कंसिडर नहीं कर सकते, क्योंकि किताबी ज्ञान तो सबको होता है बट रियल में जो इम्प्लीमेंटेशन की बात होती है तब जा कर के पता पड़ता है कि वाकई में कितना कुछ काम हुआ है, चाहे वो सोशल डेवलपमेंट प्रोग्राम से रिलेटेड हो या कुछ और। फॉर्च्यून मैगजीन, अब देखो यहाँ पर सेकंड फर्स्ट पैराग्राफ में तो एक एनेक्डोट दे दिया, अब सेकंड में थोड़ा सा डेटा देकर के वो रेफरेंस देना चाह रहे हैं कि किस तरीके से पॉलिसी फॉर्मुलेशन में प्रॉब्लम आती, पॉलिसी एग्जीक्यूशन में प्रॉब्लम आती है। देखो कि फॉर्च्यून मैगजीन नोट में अगर देखें तो बताया जाता है कि 10 में से 9 ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि अपनी जो भी प्लान बनाते हैं उनको इम्प्लीमेंट करने में फेल होते हैं, ठीक है। तो अब बात आ जाती है कि क्यों इतना ज़्यादा फेलियर होता है, इम्प्लीमेंटेशन में इतनी प्रॉब्लम क्यों आती है, क्या वाकई में की फैक्टर्स हैं जिन पर ध्यान देने की ज़रूरत है जिसकी वजह से रिजल्ट जो है वो प्रॉपर नहीं आता और जो प्रोजेक्ट है वो टाइम पे कंप्लीट नहीं होता। अब यहाँ पर आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं राइटर। इस तरीके से आप खुद से क्वेश्चन बनाओ ऐसे में और फिर उसके आंसर लिखो। फिर देखोगे आप यहाँ पे इंक्वायरी जब की जाए तो एसोसिएटेड चैलेंजेस जो हैं उन पे फोकस अगर करें तो सबसे पहली बात तो होती है पॉलिटिकल यूनैनिमस एजेंडा, क्योंकि हमारे यहाँ पर क्लैरिटी नहीं आती, ठीक है। ऑलराउंड ग्रोथ अगर चाहिए तो हमें कहीं ना कहीं एक बड़ा क्लियर सा विजन लाने की ज़रूरत है। दूसरा, अगर प्रीवियस पास्ट की अगर बात करें अभी रिसेंटली इंडिया की, तो हमारे यहाँ पर चारों तरफ एक्सकेवेशन, खुदाई होती दिखाई दे रही है, चाहे वो रोड हो, चाहे ब्रिज हो, चाहे वाटर सीवर लाइन हो, कुछ भी हो, और सारे प्रोजेक्ट्स अभी कहीं ना कहीं बीच में अटके पड़े हैं। ठीक है, तो ये तो कहीं ना कहीं रून्स में कन्वर्ट कर दिया आपने, जो स्कैर्स पब्लिक रिसोर्सेज हैं बहुत कम हैं, उनको आपने किस में कन्वर्ट कर दिया, बिल्कुल रून्स में, बिल्कुल बर्बाद कर दिया। तो प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, इम्प्लीमेंटेशन में। तो इस चीज़ में हमें कहीं ना कहीं एफिशिएंसी लाने की ज़रूरत है, एक हमें अकाउंटेबल प्रोसेस लाने की ज़रूरत है, करप्ट सिस्टम को करेक्ट करने की ज़रूरत है, सिंगल माइंडेडनेस लाने की ज़रूरत है, जिसकी बहुत कमी हमारे यहाँ पर देखी जा रही है, पर्टिकुलरली पॉलिटिकल लीडरशिप में, क्योंकि आइडियोलॉजी जब आ जाती है ना फिर गड़बड़ हो जाता है। हमारे यहाँ पर इंडिपेंडेंस के बाद में मिक्स्ड एक्सपीरियंसेस हम कंसिडर कर सकते हैं, जहाँ पर स्क्यूड डेटा नहीं जबकि कॉम्प्रिहेंसिव चार्ट हम देख पाएंगे। स्क्यूड का मतलब कि हाँ जी कुछ काम ही हो पाए, कुछ नहीं हो पाए, हुए तो बहुत सारे काम हैं बट उनके अंदर आप देखोगे एक भी कंप्लीट काम नहीं है। एक तरफ आप देखोगे स्काई स्क्रैपर, बड़ी बड़ी कॉमर्शियल मॉल बिल्डिंग्स हैं, तो दूसरी तरफ आप देखोगे गाँव में या फिर हिली हैबिटेशंस में देखें तो नॉन फंक्शनल एजुकेशन सिस्टम है वहाँ पर, ना उनके पास में proper health care institutions available है, तो वो लगातार गरीबी में या फिर आप कह सकते हो कि <clears throat> deprivation वाली लाइफ जी रहे हैं, उनके पास में कोई सपोर्ट अवेलेबल नहीं है, ना प्राइवेट टॉयलेट उनके पास में, ना safe water drinking water availability है, ना इलेक्ट्रिसिटी, ना कुकिंग गैस, ये सारी प्रॉब्लम कहीं ना कहीं चल रही है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये कहाँ पर आ रही है, इम्प्लीमेंटेशन में। तो किस वजह से हमारे यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर नहीं होती, नंबर वन। दूसरा, पॉलिटिकल कमिटमेंट और सपोर्ट की क्या वाकई में कमी है, ये दूसरा सवाल है। तो इसमें प्रॉब्लम आती है कि हमारे यहाँ पर कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ज़्यादा है सिस्टम में, इस वजह से इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाती। जिसमें आप देखोगे डिमांड भी बहुत ज़्यादा डाइवर्स है, तो वहीं पर आप देखोगे डेमोक्रेसी में एक सरकार आती है, दूसरी सरकार पॉलिसीज़ को बिल्कुल उलट कर देती है, तो वो भी कहीं ना कहीं एक चैलेंज आता ही रहता है जो इम्प्लीमेंट करने वाले होते हैं, जो एग्जीक्यूटर्स होते हैं उनके सामने। तो इनेबलिंग सिस्टम क्या हो सकता है, किस तरीके की कंडीशन बनाई जा सकती है जिससे कि डिफरेंस लाया जा सके। तो देखो हमारे यहाँ पर इंडिया में अगर देखें तो रिफॉर्म प्रोसेसेस है ना वो बड़े इंपॉर्टेंट है, वाइडर मैनर में रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, हमें फास्ट पे फास्ट पेस्ड डेवलपमेंट लाने की ज़रूरत है जिससे कि डिलीवरी जल्दी से जल्दी की जा सके, पब्लिक को उसका बेनिफिट हो सके। हमें एफर्ट करने की ज़रूरत है कि क्वालिटी बेसिस पे पब्लिक की जो प्रायोरिटी है उसको ध्यान दिया जाए और उनको फिर मीट आउट किया जाए। इसके लिए हमें कुछ चीज़ों को हाईलाइट करने की ज़रूरत है, कुछ प्री रिक्विजाइट्स हैं, मतलब पहले करने की ज़रूरत है, कुछ कैसे ना प्री कंडीशंस हैं उनको फुलफिल करने की ज़रूरत है जिससे कि एफिकेसी लाई जा सके, इफेक्टिवनेस लाई जा सके इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस में। जिसमें फर्स्ट रिक्वायरमेंट है कि हमें कैसे भी करके इम्प्लीमेंटिंग मशीन को कैपेबल बनाना होगा। एक परफेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत है जहाँ पर आप देखोगे पैशनेट टीम लीडर्स हैं वो साथ में मिलकर के काम करें, जिसमें देखोगे कि एक डिले का जो सेगमेंट है वो तो बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया है, ब्रूक नो डिले, डिले होना ही नहीं चाहिए। दूसरा जो आप देखोगे गाइडिंग जो पावर है वो इस तरीके से होना चाहिए कि जो भी प्रॉब्लम है, जैसे बॉटल नेक है, जो भी कमियां हैं हमारे सिस्टम में, उनको रिजॉल्व जल्दी से किया जा सके। कॉन्ट्राडिक्शन अगर है कहीं पे तो उसको ख़त्म किया जा सके, और टास्क को शेड्यूल से पहले ख़त्म करने के लिए टारगेट करने की ज़रूरत है। हमें ज़रूरत है कि क्रिटिकल डिटर्मिनेंट हो वहाँ पर, एक अनएम्बिगुअस, एक कह सकते हो ना, डिमार्केशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, मतलब क्लियर रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी फिक्स होनी चाहिए कि हाँ इस टाइम पे ये काम करेगा, अगर नहीं किया तो आपको इस चीज़ के लिए हर्जाना भुगतना पड़ेगा। सुपरवाइजरी लेवल पे अच्छा काम होना चाहिए, ब्रेनस्टॉर्मिंग मतलब ट्रेनिंग प्रॉपर होनी चाहिए, एंटिसिपेशन होना चाहिए कि हाँ फ्यूचर में हमें ये चीज़ इस टाइम पे अब तक ख़त्म कर देनी है, तो वो चीज़ें हैं उन पर काम करने की ज़रूरत है। देखो चैलेंजेस तो हमेशा बने रहेंगे, बट उसके लिए हमें सॉल्यूशंस के लिए भी एग्रीमेंट लाना पड़ेगा। जो आप देखोगे कोई भी मशीन है या फिर कोई भी रिसोर्सेज हैं, उनको सही जगह पे पहुंचाना वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मान लो यहाँ पर मशीन है, ज़रूरत है यहाँ पे, तो यहाँ पर इसको पहुँचाया जाए, ठीक है। इसके अलावा जो एक कहते हैं ना कि ऑन द स्पॉट डिसीजन लेने की एबिलिटी है वो इंक्रीज होने की ज़रूरत है, डिसीजन मेकिंग पावर इंक्रीज करने की ज़रूरत है। इसके अलावा एक एवरग्रीन स्ट्रेटजी बनाई जाए जिससे कि इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर हो सके, नियर परफेक्ट प्रोसेस लाने की ज़रूरत है। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या हो जाता है, एक विजिलेंट मॉनिटरिंग सिस्टम बने, इवेल्युएशन मैकेनिज्म तैयार किया जाए कि हाँ वाकई में काम सही हो रहा है या नहीं हो रहा, कहाँ पर होना चाहिए वहाँ पर हो रहा है या नहीं हो रहा। तो इसके लिए हमें कहीं ना कहीं किस चीज़ पे ध्यान देने की ज़रूरत है, एक मॉनिटरिंग ट्रस्ट बनाओ, इंडिपेंडेंट बॉडी बन जाए कि हाँ कौन काम कर रहा है कौन नहीं कर रहा, उस चीज़ के ऊपर लगाम लगाना, उस चीज़ को मॉनिटर करना। इसमें टेक्निकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और लीगल मेंबर्स का और दूसरे जो इन एक रेलेवेंट स्टेक होल्डर्स हैं उनकी मेंबरशिप इंश्योर की जा सके। आप देखोगे जब इम्प्लीमेंटर्स के साथ में ये जो एंगेजमेंट होगा तो मेथडोलॉजीज भी नई डेवलप होती रहेंगी और एक इफेक्टिव स्ट्रेटजी भी तैयार हो सकेगी, और जो काम करेंगे उनके ऊपर अगर ऊपर से हॉक आइज के बेसिस पे अगर नज़र रखी जाएगी तो फिर वो काम भी टाइम पे हो पाएगा। इसमें आप देख सकते हो माई गॉव माई गॉव या फिर IT portal बहुत सारे अवेलेबल है गवर्नमेंट के पास में, तो वहाँ पर पब्लिक से सजेशंस भी लिए जा सकते हैं कि किस तरीके से पॉलिसी फॉर्मुलेशन होनी चाहिए, क्या एग्जीक्यूशन होना चाहिए उसका। इसके लिए राइटर्स लास्ट में एक बड़ा इंपॉर्टेंट मतलब एग्जाम्पल दे रहे हैं कि जो दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना जिसमें अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा गाँवों को इलेक्ट्रीफाई किया गया है, उसमें बड़े सही तरीके से काम किया गया और जितना टारगेट लिया उसके पहले उन टारगेट्स को अचीव कर लिया गया था बहुत सारे स्टेट्स और यूटीज़ में मिला करके। तो ये जो काम किया है ना, इस काम को आप अपनी खुद के एथिक्स के पेपर में जब एग्जाम्पल लिखना हो ना तो ये ये पैराग्राफ बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा अच्छा आर्टिकल है, ठीक है ना।
जिसमें ए के भल्ला, ठीक है, इनके अंडर में ये सारा काम हुआ था। इनका एडमिनिस्ट्रेटिव गाइडेंस लिया गया था, जो कि सेक्रेटरी थे government of India ministry of power के। तो ये अपने आप में एक बड़ा अच्छा बेंचमार्क है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। ये आप लिख ही लेना है पैराग्राफ, ओके। तो पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ में आप देखोगे तो एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी बड़ा अच्छे से काम करने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन मशीनरी को स्ट्रॉन्ग बनाने की ज़रूरत है, तब जाके सक्सेस गेन हो पाएगी। एनडीए गवर्नमेंट करंटली बड़ा अच्छा काम कर रही है, तो कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ को भी हैंडल करने की ज़रूरत है, सोशल डेवलपमेंट एजेंडाज को भी हमें आगे ले जाने की ज़रूरत है और इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन इंश्योर करने की ज़रूरत है, जिसके लिए गुड गवर्नेंस बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, की प्लेयर है। इसमें इनोवेशन भी लाने की ज़रूरत है, कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको रिवॉर्ड भी दो, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन लाने की ज़रूरत है। ह्यूमन लाइफ्स को लाइफ्स को अब मार्जिनलाइज से सेगमेंट से हटा करके थोड़ा और एडवांसमेंट की तरफ ले जाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये आर्टिकल आप ज़रूर से एक बार पढ़ लेना, मैं इसको थोड़ा सही सेट कर देता हूँ क्योंकि इस आर्टिकल से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आप खुद से एनालाइज करना इस आर्टिकल को, ठीक है। तो इस तरीके से ये Discussion यही खत्म होता है। Thank you very much.